Hello beautiful soul, welcome and welcome back to my channel. तो यहाँ पर आज हम देखेंगे आपके partner के क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, डिटेल में देखेंगे। और यहाँ पर हम दो पाइल रखेंगे, pile number one and pile number two, ठीक है। और डिटेल में जानेंगे, आप अपने partner के साथ कांटेक्ट में हैं तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है तो भी आप अपने partner के लिए ये रीडिंग देख सकते हैं कि आपके partner आपको क्या कहना चाहते हैं। ऑलराइट, सभी ज़ोडिएक साइन के लिए ये रीडिंग है और टाइमलेस रीडिंग है, ठीक है। ओपन माइंड करके ही आपको देखनी है और पॉजिटिव होकर देखनी है। सबसे पहले हम कार्ड लेंगे, ओके, फाइव फाइव कार्ड्स लेंगे हम, या इससे ज़्यादा भी अगर यूनिवर्स हमें देंगे तो, ठीक है ना। आपके सामने हम पाइल्स क्रिएट करते हैं यहाँ पर, ओके ओके ओके, थ्री, चलो थ्री थ्री कार्ड्स लेंगे हम सभी में से, ठीक है। तीन तीन कार्ड सभी में से ले लेते हैं हम लोग सभी डेक से, फिर आपके लिए रीडिंग स्टार्ट करेंगे। आप चाहें तो कार्ड शफलिंग का टाइम, अम, स्किप कर सकते हो, ओके ओके। तीन कार्ड हैं हमारे पास, तीनों हमने यहाँ से ले लिए हैं। ऑलराइट, तीन कार्ड हम इधर से लेंगे, वन, ये कार्ड ज़्यादा है, दो कार्ड्स आ गए हैं हमारे पास, ठीक है। इस पर रखेंगे हम पाइराइट स्टोन पाइल नंबर वन के लिए, ओके ठीक है। अब हम यहीं से लेंगे पाइल नंबर टू के लिए कार्ड्स, तीन कार्ड लेंगे हम पाइल नंबर टू के लिए, ठीक है। ओके ओके, तीन कार्ड्स हो गए हमारे पास। ऑलराइट, ओके, तीन कार्ड हम यहाँ से लेंगे हम।
Three, okay, all right. हम्म, दोनों पाइल हमने क्रिएट कर लिए हैं आप लोग के लिए। ये है pile number one pyrite stone, ये है pile number two tiger eye. इसमें से जो भी स्टोन आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है वही आप चूज़ करके अपनी रीडिंग देख लीजिए। ओके, हम यहाँ पे देखेंगे डिटेल में आपके partner का क्या मैसेज है आपके लिए। ओके, तो रीडिंग स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन की। पाइल नंबर टू हम देखेंगे बाद में। यह है पाइल नंबर वन। ओके, देखते हैं आपके partner की मैसेजेस आपके लिए। ये तो कार्ड आपने देख ही लिया था। ओके, ठीक, ओके, ओ वाह, ओ वाह, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ऑलराइट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। हम्म, सबसे पहले आपके लिए गाइडेंस है। गाइडेंस ये है पाइल नंबर वन आपके लिए कि आपके partner के साथ आपकी एनर्जीज मिरर हो रही है। ये जो आपकी एनर्जी ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रही हैं, अप एंड डाउन हो रही हैं, कभी नेगेटिव कभी पॉजिटिव, कभी हंस रहे हैं कभी इमोशनल हो रहे हैं, इसका मतलब सेम एनर्जीज आपके partner की है। तो जितना हो सके इमोशंस को तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन अपने थॉट्स को थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है यहाँ पर, जितना हो सके अपने रिलेशनशिप के लिए पॉजिटिव सोचिए, ताकि वही वाइब्रेशंस आपके partner तक जाएँगे तो वो भी आपको, आ, आपके प्यार को लेकर, आपके रिश्ते को लेकर पॉजिटिव होंगे। ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रही हूँ आप लोगों को। ओके, तो यहाँ पर आपके partner के साथ आपकी एनर्जी मिरर कर रही है और आपके partner के साथ कनेक्टेड है आपकी एनर्जीज। ये एक यूनिवर्सल मैसेज है। ठीक है, तो जितना हो सके पॉजिटिव सोचिए। अब हम देते हैं आपके partner का मैसेज कि आपके partner इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको, और जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई है उनको क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं आपके साथ। पूरा ध्यान आपकी तरफ है, आपके रिश्ते की तरफ है। आम, बहुत सारी बातें हैं जो क्लियर नहीं होंगी आप दोनों के रिश्ते के बारे में, वो आपके साथ बैठकर क्लियर करना चाहते हैं। थॉट में है आपके partner आपके partner के पूरे टाइम दिमाग में आप ही चल रहे होते हैं, उनके थॉट्स हमेशा आपकी तरफ आते हैं, इसलिए एनर्जीज आप दोनों की मिरर कर रही है। आपके दिमाग में भी पूरे टाइम वही चलते होंगे। यहाँ पर आपके partner के साथ आपका, आपको अगर ऐसा लगता है कोई और पर्सन इन्वॉल्व है तो देखिए या तो निकल चुका है वो पर्सन या फिर बस निकलने वाला है वो वहाँ से आपके partner और आपके रिश्ते में से, क्योंकि यहाँ पर थर्ड पार्टी से आपके partner की मुझे यहाँ पे झगड़ा और रिश्ता ख़त्म होते हुए दिख रहा है। क्यों हुआ है ऐसा? क्योंकि आपके partner अब उस रिश्ते में बहुत ज़्यादा अच्छा फील नहीं कर रहे थे, बंधा हुआ सा फील कर रहे थे, एनर्जी से उन्हें अच्छी नहीं लग रही थी। रीज़न चाहे जो भी हुआ हो, कर्मास बोल सकते हैं या कुछ भी बोल सकते हैं। यहाँ पे आपके partner का मैसेज यही है आपके लिए कि मैं उस रिश्ते में जिसमें तुम्हें दुख देकर आ, मैं आगे बढ़ा या आगे बढ़ी, उस रिश्ते में अब मुझे बंधा हुआ महसूस हो रहा है, क्योंकि वहाँ से उनको वो प्यार और केयर नहीं मिल रहा है आपके partner को। इसी वजह से आपके partner काफ़ी ज़्यादा उदास और परेशान हैं अब, क्योंकि उनके दिमाग में अब आप ही आप हैं, आपकी यादें। देखिए कार्ड्स कितने ही प्यारे आए हैं, पूरे टाइम वो आपके बारे में सोच रहे हैं और बहुत ज़्यादा उदास और परेशान हैं। आपके प्यार के बारे में, आपके साथ बिताए हुए वक्त के बारे में सोच रहे हैं, आपकी पुरानी चैट्स पढ़ रहे हैं। यहाँ पर देखिए एनर्जीज़ की मैं बात करूँ तो बहुत ही प्यारी एनर्जीज़ हैं। अब उनके दिल दिमाग में कोई कंफ्यूजन नहीं है। उनका थर्ड पार्टी से काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंट और झगड़ा होते हुए दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं इस, इस कार्ड तक ज़रूर आऊँगी। टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी है। ये एनर्जी आप बहुत अच्छे से जानते ही हैं कि बहुत खूबसूरत एनर्जी होती है, कमिटमेंट वाली एनर्जी होती है, क्योंकि एनर्जी अब आपकी यहाँ पे क्या है, कमिटमेंट लेना है आपके partner के साथ, लाइफ स्पेंड करनी है, शादी करनी है। और इसी एनर्जी से आपके partner भाग रहे थे तो दूसरों के साथ प्यार ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो प्यार तो नहीं मिला, उल्टा उन्हें मिली नेगेटिविटी और एक बंधन जिसमें उनको प्यार फील ही नहीं हुआ। तो वो अब आपके पास लौटेंगे, आपके पास लौट के वो यही कहना चाहते हैं कि अब वो आपको कमिटमेंट देंगे यहाँ पे बहुत अच्छा, ठीक है। यहाँ पे मैं बात करूँगी वो बहुत ज़्यादा उदास और परेशान है क्योंकि वो जिस भी सिचुएशन में थे वहाँ पर उनके हर सिचुएशन में टावर मूवमेंट आया और ऑब्वियस आपके साथ टावर मूवमेंट चल रहा था, तो या तो आप दोनों का रीयूनियन हो चुका है, ऑन ऑफ सिचुएशन है, और वो भी नहीं तो बातचीत होती है, लेकिन झगड़े से बचना है। जिनके partner से उनकी बात हो रही है उनको झगड़े से बचना है, और जिनके partner की बात नहीं हो रही है उनसे अभी, उनका टावर मूवमेंट ख़त्म होने वाला है, क्योंकि यहाँ थर्ड पार्टी के साथ आपके partner की नेगेटिविटी और झगड़े होकर बातचीत बंद हो चुकी है। इसका कंफर्मेशन दिया है हमें थ्री ऑफ सॉर्ड्स ने। ये कार्ड आप सभी को पता है कि ये कार्ड है ब्रेकअप का। आपके partner यही कहना चाहते हैं कि सारे सबसे जो भी नेगेटिव लोग हैं, जहाँ भी मैं बंधन फील कर रहा था या कर रही थी, वहाँ से छोड़कर अब तुम्हारे पास आने का प्लान किया है, वो भी एक अच्छे कमिटेड रिलेशनशिप के लिए। तो भाई पाइल नंबर वन आपके partner के मैसेजेस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। यहाँ पे अब आपको अपनी एनर्जीज़ को बिल्कुल पॉजिटिव रखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे जितना अपने आपको पॉजिटिव रखेंगे उतना आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर है पाइल नंबर टू, ओके। तो पाइल नंबर टू हम आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं, जिसमें चूज़ किया आप लोगों ने टाइगर आए। देखते हैं पाइल नंबर टू के partner के क्या मैसेजेस हैं उनके लिए। ओके ओके, ओ पाइल नंबर वन में भी सेम एनर्जी थी। ब्यूटीफुल, ओके सही है। Alright, oh my god, okay, almost same energies है, सेम एनर्जीज। हम्म, वाह, मतलब ना आप लोग को कभी कई बार मैं बोलती हूँ कि मैं टैरो में काफ़ी ज़्यादा बिलीव करती हूँ, बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ टैरो में। जब आप मेरी रीडिंग्स देखते हो ना, यूनिवर्स सेम मतलब एकदम आंसर देते हैं बिल्कुल सही। <laughs> मुझे लग रहा है किसी ने तो दोनों पाइल चूज़ करना है और दोनों पाइल देख रहा है आप में से कोई, तो ठीक है, फिर भी सेम एनर्जीज है। देख लेते हैं हम अपने आपके partner का मैसेज आपके लिए। देखिए आपके partner का मैसेज है, इतना ज़्यादा मिस कर रहे हैं ना आपको आपके partner, छोटी छोटी बात में आपको मिस कर रहे हैं। सबसे पहले अब वो आपके साथ गुड मॉर्निंग का जो मैसेज हुआ करता था तो वो मैसेज कर रहे हैं आपका याद, और अगर नहीं होता था तो वो अब आपको सुबह good morning and good night वाले मैसेज के ऊपर लेकर आएंगे आपके इस रिश्ते को। काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं। आप अपने partner से कोई गिफ्ट या कुछ भी ऐसी प्यारी सी, देखो गिफ्ट बहुत अलग बात होती है, अगर आपके partner का मैसेज या कॉल भी आपके पास आता है तो वो भी गिफ्ट से कम नहीं है, क्योंकि सबसे अच्छी चीज़ है वो। तो यहाँ पर क्या है, आपके partner आपको इतना ज़्यादा मिस कर रहे हैं ना भाई, पाइल नंबर टू बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है। क्यों मिस कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर थर्ड पार्टी के साथ आपके partner, आज जब थर्ड पार्टी से ब्रेकअप वाली सिचुएशन आती है ना, मुझे थर्ड पार्टी बोलने में आप लोगों के लिए कुछ भी गलत नहीं लगता है, तो और मैं और रीडिंग में नहीं बोलती हूँ क्योंकि आप वही मैनिफेस्ट करते हो, लेकिन जब ब्रेकअप वाली एनर्जी आती है ना, मैं खुलकर बोलती हूँ थर्ड पार्टी से ब्रेकअप हो गया आपके partner का। ऑलराइट, तो यहाँ पर आपके partner को बहुत ज़्यादा याद करें। भाई क्यों याद नहीं करेंगे, आप उन्हें बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो जब उनका दिल टूटा था उन्हें अब आपकी याद आ रही है, आपके पास आएंगे। चाहे ज़रूरी नहीं है किसी रिलेशनशिप में हो, मतलब कुछ और भी सिचुएशन हो सकती है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में यहाँ पर आ, आ, क्या बोलते हैं, हाँ ब्रेकअप हुआ हो, ज़रूरी नहीं है एक ही सिचुएशन रही हो, ऊपर वाला ना करे किसी की भी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी हो, ठीक है। आ, तो यहाँ पर इस पर्सन के साथ आपका जो भी रिश्ता है, जिस भी तरीके से ऊपर वाला ना करे थर्ड पार्टी वाली सिचुएशन आए किसी के रिश्ते में, लेकिन थर्ड पार्टी से यहाँ पर जो भी है ख़त्म हो गया है। तो अब ये पर्सन अब आपको होल्ड करना चाहते हैं, मतलब ना अब आप इस पर्सन के साथ आओगे ना रीयूनियन में या फिर साथ हो, तो ये पर्सन आपको कहीं जाने ही नहीं देंगे, कहीं नहीं जाने देगा पर्सन, आपको कुछ भी दुख नहीं देगा लाइफ टाइम। अब जितने दुख देने थे इस पर्सन ने दे लिया और उसका कर्मा इस पर्सन को मिल चुका है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट कार्ड की तरफ आते हैं। मिस कर रहे हैं ना भाई, कंफर्मेशन है, मिस कर रहे हैं काफ़ी ज़्यादा <laughs> सोच रहे हैं, दिमाग उल्टा चलता है लेकिन दिमाग की बत्ती जब जली है तो आपके लिए पॉजिटिव सोच रहे हैं। ओवर थिंकर हो सकता है ये पर्सन, लेकिन आपके बारे में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोच रहा है, मिस कर रहा है। थर्ड पार्टी के साथ यहाँ पे आपके partner का जो भी रिश्ता था वो तोड़ दिया है पूरे तरीके से, ख़त्म रिश्ता, क्योंकि वो एंडिंग हो गई है। आपके साथ एंडिंग की थी इस पर्सन ने, लेकिन अब वो रीबर्थ करेगा रिश्ता, एंडिंग्स हो गए, वापस नया स्टार्ट होगा। बिल्कुल क्लियर है बात बाबा।
यहाँ पे अब आपके partner का आपके साथ जो भी आर्ग्यूमेंट हुआ था उस आर्ग्यूमेंट थर्ड पर्सन की वजह से हुआ था, तो आपके partner का भी थर्ड पर्सन से काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हुआ है। कार्ड क्लियर है बिल्कुल, आप देख सकते हैं, ठीक है। उनके मन में भी थर्ड पार्टी को लेकर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है। आपके partner ने आपके ऊपर और आपने आपके partner के ऊपर पूरे तरीके से नज़र बना के रखी हुई है। आप दोनों एक दूसरे को सोशल मीडिया पे स्टॉक करते होंगे शायद से, नहीं तो आपके partner आपको कहीं ना कहीं से स्टॉक कर रहे हैं, आपके बारे में पूरी जानकारी लेने की कोशिश कर रहे हैं कि आप क्या करते हो, कैसे हो। वो अपनी आपकी लाइफ में वापस आने के लिए कहीं ना कहीं से रास्ता खोज लेंगे। यहाँ पे इस प्यार की नई शुरुआत करेंगे। देखो डेथ एंडिंग की थी ना उन्होंने आपके साथ, आप थर्ड पार्टी को हटा देते हैं, आपके लिए कार्ड क्लियर करते हैं। आपको दुख दिया था, आपके साथ रिश्ता ख़त्म किया था ना, तो अब वो हर्ट हुए हैं, थर्ड पार्टी के साथ उनका रिश्ता ख़त्म हुआ है, आपको हर्ट किया था, आपके साथ वापस रिश्ते की नई शुरुआत करेंगे। यहाँ पे स्टार के कार्ड ने ये कंफर्मेशन दी है कि आपके partner आपके साथ आके नई शुरुआत करेंगे, कंफर्म है ये बात। आपको <laughs> आपको कमिटमेंट चाहिए था, आपको होल्ड करके रखना चाहते हैं अपनी लाइफ में। यहाँ पर थर्ड पार्टी को निकाल चुके हैं और अब, अब आपके साथ नई शुरुआत करेंगे कमिटमेंट और प्यार देकर। बहुत सिंपल सा आंसर है, यूनिवर्स ने दे दिया। आपके partner के मैसेजेस काफ़ी ज़्यादा प्यारे और खूबसूरत हैं आपके लिए और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग। I hope आपको पसंद आई है। आपके आम, सवाल क्लियर हुए हैं आपके partner को लेके कि वो बहुत ज़्यादा खुश हैं अब आपके साथ रीयूनियन में आने के लिए, री रीयूनियन करने की पूरी तैयारी कर रहे हैं आपके साथ। पर्सनल रीडिंग के लिए इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। बाय।